नमस्कार दोस्तों, मैं sunilkavirazz और आप देख रहे हैं Indian times news. अभी मैं अवस्थित हूं इंडिया और नेपाल के लास्ट गांव में। बगल में इंडिया है और नेपाल है, मतलब कि इसके बीच में मैं खड़ा हूं और हमारे साथ जो लोग इकट्ठा हैं इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर यहाँ पे भीड़ क्यों है। वैसे मैं आपको बता दूं, नेपाल से एक शादी समारोह करके मुखिया जी की गाड़ी आ रही थी, जिसको चेकिंग के लिए यहाँ पे रुका गया है। उसके बाद वाद विवाद हुआ और वाद विवाद जो है वो झगड़े का रूप ले लिया। बताया जा रहा है कि ग्रामीणों और SSB के बीच जो है झड़प हुआ है। तो आइए हम ग्रामीणों से बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर राज क्या है, SSB के अधिकारियों के साथ और ग्रामीणों के साथ आखिर झड़प क्यों हुआ है। आपका नाम क्या है?
जितेंद्र चौरसिया।
आखिर यहाँ पे मामला क्या हुआ जिसके कारण जो है यहाँ पे हजारों की संख्या जो है उमड़ी हुई है। SSB के बहुत सारे जवान यहाँ पे आए हुए हैं।
एक्चुअली सर, यहाँ के जो हमारे जनप्रतिनिधि मुखिया जी है, उनकी बेटी की विदागरी हो की गाड़ी आ रही थी, तो SSB के जवानों ने तलाशी के नाम पे गाड़ी को डेढ़ घंटा तक, जिसमें जो उसमें लेडीज बैठी हुई थी, तलाशी के नाम पे उन्होंने डेढ़ घंटा तक गाड़ी रोक दिया गया। और जब ड्राइवर ने पूछा सर क्यों रोके हैं, तलाशी हो गया, गाड़ी छोड़िए, उसके बावजूद उन्होंने ड्राइवर को मार दिया। और ड्राइवर ने फ़ोन किया मुखिया जी को, मुखिया जी आए बा, बातचीत करने के लिए, आखिर में हम एक जनप्रतिनिधि हैं।
आपको बीच में रोकना चाहेंगे, जब SSB के अधिकारियों के द्वारा एक दुल्हन के गाड़ी को रोककर चेकिंग की जा रही थी, क्या उस समय महिला पुलिसकर्मी थी?
हाँ सर। नहीं सर, नहीं है, यहाँ पे महिला पुलिस नहीं है
तो एक नई नवेली दुल्हन के गाड़ी को क्यों चेक किया गया बिना किसी महिला अधिकारी के द्वारा?
सर। हम तो कहेंगे कि अपना वर्दी का एटीट्यूड और मिसयूज का ये नतीजा है। उन लोगों को लगता है कि हमसे बड़ा यहाँ पे कोई नहीं है और हम लोग को वो लोग कुछ नहीं समझते हैं। बार बार इस बात को लेकर हर एक तरह की मैटर आई है यहाँ पे।
दर्शकों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, बात करें तो भारतीय संविधान में लिखा गया है कि किसी भी महिला की चेकिंग जो है महिला पुलिसकर्मी ही करती है, लेकिन यहाँ पे हालात ऐसा है, घटना ऐसा हुई है कि एक नई नवेली दुल्हन को रोककर एक मेल पुलिसकर्मी जो है SSB के जवान जो है वो चेकिंग करता है। यहाँ पे एक महिला अधिकारी का होना जरूरी था, लेकिन वो नहीं थी। क्या बोलना चाहते हैं बता दीजिए पहले आप।
हम ये बात बता रहे हैं जो ये लोग क्यों हम लोगों को परेशान करके रखे हैं। मैं ये सोचता हूँ जो जो बड़ा आदमी आते हैं यहाँ पे समझा के जाते हैं जो आप लोगों की तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, इंडिया के आप लोग हैं, जाइए आइए ले जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, आधार कार्ड दिखाइए, अपना सामान लेके जाइए। लेकिन ये दस बार हो गया इन लोगों को हम लोग देखिए लाठी लेके रखे हैं जो मारने के लिए इन लोगों को बहुत बहुत ज़्यादा परेशान करके रखे हैं, ठीक है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ जो ये समाधान जल्दी से ख़त्म कीजिए, नहीं तो हम लोगों को यहाँ से उठा करके इधर कीजिए, बाकी कुछ नहीं जानते हैं, बहुत परेशानी है।
आप कहाँ के? नेपाल में क्या है, इंडिया के हैं?
मैं इंडिया के हूँ, हाँ, मेरा आधार कार्ड देखने, उधर नेपाल है, इधर इंडिया है, हम लोग को इंडिया में घर है, उधर नेपाल है, नेपाल के आ रहा है उसको चेक इन कीजिए।
इंडिया के हैं, इधर तो नेपाल है जी। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे मैं जानना चाहूँगा, इंडिया और नेपाल का रिश्ता जो है मतलब कि बेटी रोटी का होता है, तो इस बेटी रोटी के रिश्ते में बेटी रोटी क्यों हो रहा है?
देखिए सर, हम लोग के गांव में दोनों तरफ के नेपाल और इंडिया के जो भी दोनों तरफ के वासी हैं, दोनों तरफ के जो वासी हैं, इतना मेल है सर, इतना मेल है, इतना प्रेम है, आज तक पता ही नहीं चलता है लोग कि हम लोग नेपाल के और इंडिया के बॉर्डर पे हैं। यहाँ पे प्रशासन आने के बाद हम लोग को आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि हम नेपाली हैं और हम इंडियन हैं। दूसरा बात यह है सर कि कभी कभार तो लगता है कि हम कश्मीर में हैं, क्योंकि आधार कार्ड मांगता है। कश्मीर में I D proof लेके आदमी घूमता है,
लेकिन यहाँ पे तो ज़रूरी नहीं है कि आपको आधार कार्ड दिखाया जाए या आपको लाइसेंस दिखाया जाए या आपके पास वीज़ा पासपोर्ट हो, क्योंकि इंडिया और नेपाल का रिश्ता बेटी रोटी का होता है। फिर आपसे आधार कार्ड क्यों मांगा जाता है?
उनको लगता है कि हम लोग माओवादी हैं, उनको लगता है कि हम लोग माओवादी हैं। एक हम लोग किसान हैं, किसान के घर के हैं, हम लोग अपने ज़रूरियात दैनिक जो चीज़ होती है उसको खरीद के लाएंगे, पाँच किलो या दस किलो, रोक के कहाँ लाया क्या लाया इसका बिल ले आओ। अब बोलता है कोई प्रॉब्लम है तो सीनियर अधिकारी को फ़ोन कर। अरे मेरे बाबा दादा पढ़े ही नहीं है तो कहाँ से फ़ोन करेंगे।
आपका नाम क्या है?
सर मेरा नाम मोहम्मद इरफान हुआ।
थोड़ा सा हमें बताइए, यहाँ पे मामला जो है कब का है और क्या मामला है?
सर आप तो देखिए यहाँ पे कि एक यहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं मुखिया जी, वो अपने बहू को क्या बोले उनके बेटे लेकर आ रहे थे वहाँ से, नेपाल ने, नेपाल से होके आ रहे थे लोग इधर से, और यहाँ पे उनके साथ आप जो हुआ, जो आप यहाँ पे देखे, वो ड्राइवर को पकड़ के मारा गया और वो भी आए पूछे तो उनके साथ भी झड़प तरप इस तरह का हुआ है। एक जनप्रतिनिधि जो चुना हुआ, चार हज़ार पाँच हज़ार लोग एक उनको चुनते हैं, उनके साथ अगर इस तरह हो सकता है तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आम आदमी के साथ ये रोज़ किस तरह फेस कर रहे होंगे। यहाँ का अभी अभी आप देखिएगा, आप देखिएगा यहाँ से एक किलोमीटर दूर अभी के यहाँ पे बॉर्डर है, एक किलोमीटर अभी दूर है, आप एक किलोमीटर एक किलोमीटर दूर है और यहाँ पे आप अपहरण
उसके बाद में आगे मामला क्या हुआ, आगे क्या हुआ है? यहाँ पे एक किलोमीटर दूर नेपाल है। दोस्तों आप देख रहे हैं इसके बगल में जो है नेपाल है और इंडिया में अभी हम खड़ा है।
सर
कीजिए।
बताइए क्या कहना चाहेंगे?
सर देखिए, बोलता है लोग, ये लोग अधिकारी लोग वादा करता है कि हम लोग तुम आप लोगों की हम लोग आप लोगों की सुरक्षा के लिए हैं, आप लोगों के ये आप लोगों की संरक्षण करने के लिए है, लेकिन आज के सीन से लगता है कि ये लोग S S B सुरक्षा के बदले में लाठी फट्टा से हम लोग का सुरक्षा करती है।
चलिए क्या कहना चाहेंगे आप?
जी सर, हम यही कहना चाहते हैं, मेरा बगल में ही मेरा घर पड़ेगा। कभी हम लोग गेहूं लेकर जाते हैं पिसवाने के लिए, फिर भी वो लोग रोकते हैं, धान लेकर जाते हैं लोग फिर भी रोकते हैं। लगता है जैसे हम लोग कोई मतलब ब्लैक करते हैं हम लोग।
आप क्या चीज़ नहीं लेके जाएंगे, मतलब क्या चीज़ लेके जाएंगे तो नहीं रोकेगा लोग?
अब ये तो मालूम नहीं है, मतलब गेहूं लेकर पिसवाने के लिए आदमी जाता है फिर भी रोकते हैं लोग, धान लेकर जाता है लोग फिर भी रोकते हैं। अब इन लोग के ऊपर क्यों रोकते हैं लोग? रोकते हैं लोग, टो करके फिर जाने देते हैं लोग। ये बगल में नेपाल नहीं है, बगल में इंडिया है, ये गाँव इंडिया में आता है।
हम अंतिम है, मतलब अंतिम गांव में है।
इसके जी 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 सर, ये पूरा गांव इंडिया में आता है, ये घोड़ासन गांव है। इसके बाद में ये इसके इसके बाद में इसके बाद में सर नेपाल आएगा। ये पूरा गांव इंडिया का इंडिया में आता है। हम लोग इंडिया में ही लेकर जाते हैं गेहूँ पिसवाने के लिए, फिर भी ये लोग रोकते हैं। धान लेकर जाते हैं फिर भी रोकते हैं लोग। ये बताइए।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब आप समझ सकते हैं SSB के द्वारा जो है अगर एक से दूसरे गांव में धान या गेहूं लेके जाया जाता है तो उनको भी रोका जाता है, उनसे भी जांच पड़ताल की जाती है कि आप कहां जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं।
सर यहाँ हमने हमनी के बहुत कैंप के दिक्कत बा, लगे वो घर बा और यानी के जरी कैंप बा, यहाँ से मेहरबानी करके कैंप को हटा दो।
कहाँ वहाँ रोवा सोल्यूशन बताइए।
दूसरा जगह दूसरा जगह गवर्नमेंट गवर्नमेंट ले जाकर दूसरा जगह वहाँ नदी जो बन वो पार वो पार में नदी वो पार करा दे।
आप बताइए, कहीं पे आप लोग देखें, कहीं पे आप लोग देखें एक किलोमीटर अंदर कैंप रहना, कैंप का मतलब है SSB camp का मतलब है बॉर्डर पर है। बॉर्डर पर गाड़ी जाए चेकिंग करने के लिए कोई बात नहीं है हमारे लिए।
ये रूल है, सीमा से एक किलोमीटर दूर जो है दोनों देश की जो है प्रशासन रहती है।
ठीक है, सीमा से एक किलोमीटर रूल है, हम मानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे तो इंडियन लोग रह रहा है, ये पूरा गांव इंडिया का है, हम लोग भारत के रहने वाले हैं और हम लोगों का परेशानी हो रहा है जब यहाँ का आम जनता का ये हाल है, मुखिया जब पीट जा रहा है, मुखिया लोग प्रतिनिधि लोग जब पीट जा रहे हैं तो हम लोग इन लोग करते होंगे, आप इसी से मिला सकते हैं ना। इसलिए हम लोग के से विनती है, सरकार से विनती है कि कैंप को थोड़ा अलग रखे। यहाँ
आप सोल्यूशन बताइए कि अगर यहाँ से कैंप हटाया जाए तो कहाँ लेके जाया जाए?
कैंप ले जाने के लिए बहुत जगह है, कैंप वहाँ पे भी जा सकता है, वहाँ से जवान यहाँ पे आकर तैनात हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन गांव के यहाँ पे देखिए हम लोग ये सब
मतलब आपके कहने का सीधा सीधा ये मतलब है कि गांव से थोड़ा हट के।
हाँ हाँ, हमारे कहने का मतलब है कैंप यहाँ से थोड़ा अलग रहे, उसे हम लोग
गांव के बगल में कैंप होने से क्या परेशानी है?
परेशानी
बेटी बहन है, घर के जरी है, घर के पानी गिरता है तो कैंप में जाता है।
आप सुनिए सुनिए सुनिए, हम बता रहे हैं। अभी तो आप बोले हैं बिना लेडीज के गाड़ी नहीं चेक करने के लिए, जब लेडीज बैठी है, लेडीज का लेडीज की जब चेकिंग होगी तो लेडीज चाहिए, उसमें अफसर चाहिए, वही परेशानी है। हमारे गाड़ी गाड़ी का चेकिंग कितना देर होता कितना देर होता है? आम गाड़ी का चेकिंग कितना देर होता है? पाँच से सात मिनट।
नहीं, वो बात नहीं, जब तक कि अधिकारी जो संतुष्ट ना हो जाए।
हाँ ठीक है, संतुष्ट कितना देर में आप बताइए? चार चक्का गाड़ी का जो बोलेरो स्कॉर्पियो है, कितना देर में लोग संतुष्ट हो जाएंगे चेक करके? पाँच दस मिनट या आधा घंटा लगेगा, खूब लगेगा तो आधा घंटा, दो दो घंटे चेकिंग होता है। यहाँ पे हम लोग का बेटी बहन का विदागरी है, हम लोग हम हमेशा थोड़ी ना जाएंगे कैंप में परमिशन लेने के लिए कि सर मेरा बहन जाने वाला है, मेरा भाभी जाने वाला है, ये है वो है। यहाँ पे जो जवान है तैनात वहीं से ना हम लेकर जाएंगे।
जरूर। आपको क्या लग रहा है यहाँ पे
एक बात बता रहे हैं हम, रक्सौल आप जानते हैं कि वो इतना बड़ा इंटरनेशनल मार्ग है, उतना बड़ा नाका कहीं नहीं है, इंटरनेशनल में आता है वो।
रक्सौल में?
हाँ, उससे ज़्यादा यहाँ चेक होता है। ये इतना नॉर्मल गांव में जब इतना चेक हो रहा है, रक्सौल उतना नहीं होता होगा।
आखिर चेक क्यों होता है, उसके पीछे कारण क्या है?
अरे भैया बताइए, तो अपने आम जरूरतों के लिए सामान तो लाया जाएगा ना। पाँच के जी लेकर आइए आप, ये चीनी पाँच के जी या दो किलो दाल दाल लेकर आइए साथ में, वो भी पूछा जा रहा है इसमें क्या है, इसमें कोई तुम अपने तरस ये जो है दो, दो नंबर का धंधा तो नहीं कर रहे इसमें। अरे भैया हम लोग आम जनता है, हम लोग इतना हिम्मत थोड़ी ऐसे हम लोग।
मतलब कि ये चेक किया जाता है कि कहीं दो नंबर के सामानों नहीं ले जा रहा है।
हाँ हाँ हाँ
तब आप समझ लीजिए यहाँ से जो आसपास के गांव के लोग अगर आते जाते हैं तो उनको इसलिए रोका जाता है, उन पर शक किया जाता है कि कहीं आप दो नंबर के सामान लेके नहीं जा रहे हैं, हाँ।
और जबकि एक बात बता दे रहे हैं, जबकि एक बात सुनिए,
इसी कारण जो है इनको बार बार डिस्टर्ब किया जाता है।
और जबकि जबकि बहुत सारे बाइक से दो और ट्रैक्टर रात को पैसे लेकर के हिलवा दे रहे हैं इधर से नहीं।
हाँ, सवाल पूछना चाहेंगे, आखिर किन आखिर किन को पास करा दिया जाता है?
हाँ अरे अरे जो ये तो मैं यहाँ तो प्रॉपर रहता नहीं हूँ, यहाँ मतलब जहाँ दूसरे जगह रह के पढ़ाई करता हूँ मैं मैं देखता हूँ, मैं जब यहाँ आता हूँ तो मतलब कि बोरी बोरी से पास होता है, उन लोगों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे पैसा तो दे दिया।
काहे काहे वो काहे पास हो जाता है? मतलब एक किलो जो चावल पास नहीं होता है, एक बोरी पास काहे होता है?
भैया देखिए हम गरीब हैं, सुनिए एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हम हम लोग हम लोग गरीब हैं, सुनिए एक मिनट, हम लोग गरीब हैं, हम लोग पैसे नहीं देते हैं उन लोगों को, वो पैसे देते हैं वो, इसलिए उन लोगों को पास किया जाता है, हम लोग पैसे नहीं देते हैं।
आइए इधर बोलिए, इधर इधर थोड़ा सा कैमरा इधर घुमाइए, घुमाइए इधर। ये बताइए,
अरे यार देखिए
एक एक, एक केजी एक एक केजी अगर एक व्यक्ति आसपास का है, एक केजी चावल पास नहीं कर पाता, अपने घर नहीं लेके जा पाता है, लेकिन बाहर का लोग एक बोरा चावल पास कर लेता है, आखिर क्या है?
देखिए सर, देखिए सर, ये चावल जो है ना, मतलब जो आम पब्लिक है, वो जो गरीब आदमी है, जो गरीब आदमी वो तो अपना खाने पीने के लिए, हम आपको बताए भी हैं कि इधर लेकर जाता है लोग गेहूं पिसवाने के लिए, फिर भी ये लोग रोकते हैं, क्योंकि आम पब्लिक जो गरीब आदमी है ये लोग तो घूस नहीं देख सकते, क्योंकि ये ब्लैक नहीं कर रहा है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अब आप समझ सकते हैं मामला क्या है। बाकी आप हमारे चैनल पर बने रहिए। कैमरामैन भैया जी के साथ मैं sunil kavirazz और आप देख रहे हैं न्यूज। Thank you.